दोपहर तक स्पॉन्सर्ड बाय कौटिल्य अकेडमी रीवा। नमस्कार, Vindhya टाइम्स में आपका स्वागत है। दोपहर तक की दो बड़ी खबरों के साथ हाजिर हुए हैं। पहली बड़ी खबर की बात करते हैं। Madhya Pradesh मौसम विभाग लगातार मार्च महीने से ही लू का अलर्ट जारी कर रहा है और आपने खुद ये महसूस किया होगा कि दिन प्रतिदिन Madhya Pradesh में गर्मी अपने तेवर दिखा रही है और कड़कड़ाती तेज धूप लोगों को परेशान कर रही है। मौसम विभाग ने फिर से अलर्ट जारी किया है। पूरे Madhya Pradesh में 10 अप्रैल तक गर्मी का ऑरेंज अलर्ट है और इसमें सावधानी रखने की सख्त हिदायत मौसम विभाग और डॉक्टर्स दे रहे हैं। बता दें, जबलपुर, ग्वालियर और इंदौर में भीषण गर्मी का सामना करने की संभावना है और यहां पर ज्यादा गर्मी पड़ सकती है। मौसम विभाग ने 8 अप्रैल और 27 8 अप्रैल को 27 जिलों में हीट वेव का येलो अलर्ट जारी किया है और 10 अप्रैल तक पूरे प्रदेश में गर्मी का ऑरेंज अलर्ट अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग के अनुसार आज कोसागर, ग्वालियर, चंबल संभागों के साथ रीवा, सतना, छिंदवाड़ा, उमरिया, भोपाल, राजगढ़, नर्मदापुरम, बुरहानपुर, खंडवा, खरगोन, रतलाम और शाजापुर जिलों में लू का येलो अलर्ट है। पिछले 24 घंटों में प्रदेश के कई जिलों में तापमान 44 डिग्री तक दर्ज किया गया है और अप्रैल महीने में ही काफ़ी तेज़ गर्मी पड़ रही है, जिसको देखते हुए मौसम विभाग और डॉक्टर्स लगातार लू से बचने और सावधानी बरतने की बात कर रहे हैं। बता दें कि रीवा जिले में भी आने वाले पाँच दिनों में, आज से ही पाँच दिनों तक तेज़ लू का अलर्ट जारी किया गया है मौसम विभाग द्वारा। तो इस लू से बचने के लिए तमाम चीज़ें आप अपनाएं और काम न पड़ने पर खासकर दोपहर में घर से बाहर कम से कम निकले और अगर आप निकल रहे हैं तो पूरे इंतजाम के साथ निकलिए ताकि लू की चपेट में आने से बच सकें। फिलहाल 10 अप्रैल तक पूरे प्रदेश में लू का येलो अलर्ट मौसम विभाग ने जारी किया है। बढ़ते हैं दूसरी बड़ी खबर की तरफ। रीवा सर्किट हाउस रेप कांड के मामले से जुड़ी बड़ी अपडेट सामने आ रही है। छठवां आरोपी इसमें गिरफ्तार हो गया है। जानकारी के मुताबिक वारदात वाली रात रविशंकर शुक्ला जो कि अपनी वैगनार कार से जोन्ही स्थित संजय त्रिपाठी के फार्म हाउस तक महंत को छोड़ने के लिए गया था। दरअसल महंत से पूछताछ की गई, उसमें उसने आ, प, प, कस्टडी के दौरान ही पप्पू शुक्ला का नाम लिया, जो कि जो गाड़ी चलाकर फार्म हाउस तक महंत को छोड़ने गया था, जिसके बाद सिविल लाइन थाने की एक टीम पप्पू शुक्ला की तलाश कर रही थी, जिसको बीते दिन साइबर सेल की मदद से गिरफ्तार कर कोर्ट में पेश कर जेल भेज दिया गया है। अब तक छह आरोपी गिरफ्तार किए जा चुके हैं, दो फरार बताए गए थे और अभी फिर से एक आरोपी की गिरफ्तारी हो गई, छठवां आरोपी गिरफ्तार हो गया। ये पूरा मामला काफ़ी सुर्खियों में रहा है और इस पूरे मामले में संलिप्त सभी लोगों के ऊपर कार्रवाई की जा रही है और गिरफ्तार किया जा रहा है। महंत अगले ही दिन पकड़ा गया था और उसके बाद एक एक कर आरोपियों की तलाश कर उन्हें गिरफ्तार किया जा रहा है और उनके ऊपर कार्रवाई की जा रही है। तो राजनिवास रेप कांड में छठवें आरोपी को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। दोपहर तक sponsored by Kautilya academy Rewa.